इस वीडियो में बात कर लेते हैं epl limited की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ईपीएल में आप देखोगे यहाँ पे आज नतीजे रहे स्टॉक के और यहाँ पे अभी एक हैवी वॉल्यूम देखने को मिला। ऑलमोस्ट 12-15 परसेंट का स्टॉक में अप मूव रहा। और यहाँ पे जो अच्छी बात है कि स्टॉक अपन को ये लेवल सस्टेन करते हुए नजर आ रहा है इस बार टू फोर्टीज़ के ऊपर, क्योंकि हालांकि देखें तो टू फोर्टीज़ पे बड़ी रिजेक्शन रहती थी, ये पूरा जो रिजेक्शन का था और लास्ट यहाँ से गिरा था। सेम एज वीकली टीएफ पे भी आप देखें तो यही जोन बहुत क्रूशियल जोन है स्टॉक के लिए। मतलब दो यहाँ पे 240 के ऊपर जब जब रहा तो ऊपर रहा और जैसे टूटा तो नीचे आ जाता था। तो 240 का एक क्रूशियल लेवल सस्टेन अगर कर लेता है तो फिर टारगेट अपने जल्दी ही यहाँ पे 255 देखने को मिलेंगे और इसके बाद अपना जो टारगेट रहेगा वो 275 के आसपास साइकोलॉजिकल लेवल यहाँ, ये भी अगर सस्टेन करता है तो 300 के आसपास। अब एक नज़र पहले नतीजों पे डालते हैं, फिर बाकी चीज़ें डिस्कस करते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें तो सेल्स जो इसमें 1007 CR की हैं, लास्ट टाइम ये 910 की थी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 186 का रहा, लास्ट टाइम 8159, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी अच्छा है। इंटरेस्ट थोड़ा सा बढ़ा है 5 CR से इस बार 29, लास्ट टाइम 24। डेप्रीसिएशन 84 हुआ, लास्ट टाइम ये 80 था। प्रॉफिट फॉर टैक्स देखें तो यहाँ 80 रहा है, लास्ट टाइम 66 था। नेट प्रॉफिट आता है 66 निकल के और लास्ट टाइम 56, तो यहाँ नेट प्रॉफिट भी सही रहा है। 2.2 रुपीज़ के आसपास का ईपीएस हो गया बढ़ के। एफ आई ने स्टेक बढ़ा है इस बार 11.35 हो गया रिसेंट के क्वार्टर से। और यहाँ पे अगर देखें तो एफ आई आई में जो स्टेक रहे हैं वो अपने गवर्नमेंट पेंशन फंड ग्लोबल है और फ्रैंकलिन टेम्पल्टन। और डी आई में स्टेक देखें तो यहाँ थोड़े से कम हुए हैं, एज ऑफ जो कम हुए हैं वो आईसीआईसीआई, केनरा बैंक, आदित्य बिरला, इन्हीं ने कम किए हैंगे इस बार। यहाँ पे एक चीज़ और देखें अगर तो EPL share skyrocket 14% to multi year high on sales growth. अब जो इंपॉर्टेंट है इसमें, the packaging firm noted encouraging margin improvement and aim to reach a 20% margin soon. It is focused on enhancing margin in EU and India. तो ज़्यादातर इनका जो मार्जिन निकल के आता है वो ईयू से इस बार अच्छा देखने को मिला है। ओवरऑल देखें तो EPL said that the margin in Africa, Middle East, South Asia region was impacted by higher investment to boost performance and future growth, which will improve as sale rises. Egypt is unlikely to weigh down AMESA performance going forward. AMESA as in Africa, Middle East, South हाँ, Asia. तो ये कुछ अपना इजिप्ट में थोड़ा सा वेट डाउन है, बट यहाँ पे हाँ, एक्सपेंशन की वजह से यहाँ पे थोड़े से अपने मार्जिन देखने को कम मिले हैं। बाकी आप देखें तो मोतीलाल ओसवाल ने यहाँ पे रीअफर्म किया है बाय रेटिंग epl पे, जो कि 275 टारगेट निकल के आता है। तो एस ऑफ अगर 275 है तो यहाँ कहीं तक के टारगेट तो निकल के आ रहे हैं। ये भी सस्टेन होता है तो 300 का आंकड़ा दिखेगा, तो ऊपर की दिशा में स्टॉक अभी चल सकता है डेफिनेटली। ये कुछ यहाँ पे अपना 275 पे 14-15% और 300 जा रहा है तो फिर 23%। आरएसआई के अकॉर्डिंग वीकली टीएफ पे देखें तो कुछ मूव तो बन सकता है, तो 275 तो दिख ही सकता है। डेली टीएफ के अकॉर्डिंग अगर देखें तो यहाँ पे अभी काफ़ी गैपिंग है, तो डेफिनेटली 275 तो आ ही सकते हैं। सस्टेन करता है तो 300 की रैली भी करेगा। यहाँ डिविडेंड की बात करें अगर तो 2.3 रुपीज़ का डिविडेंड है। 14 अगस्त को ये एक्स डेट है, मतलब आज ही।
और यहाँ पे पेमेंट रहेगा 19 सितंबर। तो आरएसआई के अकॉर्डिंग सही चल रहा है स्टॉक। ईएमएस के अकॉर्डिंग अगर आप देखते हैं तो ऑलरेडी स्टॉक में नियर सपोर्ट ही है। ईएमएस मतलब नियर सपोर्ट है, तो कोई ईएमए से ज़्यादा दूर नहीं है, मतलब पोटेंशियल स्टॉक में अच्छा है। और ईएमए सस्टेन कर गया, ये लेवल भी सस्टेन कर गया, तो उम्मीदें ज़्यादा बनती हैं इस बार कि ईपीएल निकल जाएगा। जो कि पास्ट परफॉर्मेंस में अगर यहाँ कहीं पे देखें तो ईपीएल निकलने से निकला था बट फेल हो गया था, सस्टेन ज़्यादा करा नहीं। हालांकि टारगेट पहले भी ये 300 के ऊपर दिए हैं इसने, बट एज ऑफ वहाँ से एक बड़ा सेल ऑफ भी रहा था। बट इस बार जो मार्जिन सुधरते हुए नजर आ रहे हैं तो उम्मीदें ज़्यादा देखने को मिलती हैं कि ईपीएल अच्छा चलते हुए नजर आएगा। एक चीज़ और बता दूं, मैं लाइव सेशंस भी लेता हूँ मार्केट आवर में सुबह 10 बजे से 1 बजे तक और शाम 9 बजे भी लाइव आता हूँ। और ये लाइव स्ट्रीमिंग यूट्यूब पर ही स्ट्रीम होती है, फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव स्ट्रीमिंग में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा और QUERIES भी जल्दी क्लियर होती हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.